हेलो, वेलकम स्टूडेंस तू मैं यूटूब चैनल तूडें इन ती साइन्स क्लास वे लिए इसका टोटल कोईश्चेनल ए बीसी टी इतक डिसकासन करेंगे एक वीडियो में ओके यह जो है डेवी पॉब्लिक स्कूल सिलेवस से रिलेटेट है प्लान निचे पॉब्लान यहां एक चीज़ आपको समझना है कि शूट क्या होते है रूट क्या होते है ओके सूट इस पॉर्ट इस अबव तो ग्राउंड लेवल जो मिट्टी से उपर रहते है प्लान के उसको शूट बोला जाता है और नीचे जो बिलो तो ग्राउंड इस नीचे पॉर्शन को रूट बोला जाता है उपर को सूट बोला जाता है यह वाड का क्लियर हो गया उसके बाद देखे किया करी करते है तो स्टेम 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 करी करते है सो ट्रंक का जाता है इसको का जाता है चाहें सुबब मbuat मैलन एंड राश डाल एक्जांपल सर्टिंद है एक्जांपल 19 graves का से प्लॉअ 7 ऑंध देन कोइसन पर फाइब डैस ज浜 एन एक्जांपल आप क्लाइब टाइप ब्लांट यहां दो तिन एंसर से पी से ग्रेफ से और मॉय आपको कोई एक की लिखना है से यहां एंसर में लिखा गया की पी ब्लांट ठीक एंसर वन इस दस्टेंट रॉंक थार्ड हर्फ फूर्थ क्रीपर्स और फिर प्लांट अनिमा राइट अंसर ग्रे फूर्टर ग्रेफ एंसर घ्रेफadenसर क्या राइब ही तो फी ऐंसर डीख था और में प्लांट एपटी प्लांट इनक जर्च और क्लांट ब्लांट जाए था वे ऐि के अन कहड़ए यहां इन्डऋ डीफ्नों एयर्ट क्लांवल आति कर्था था examples P plant that is C P plant and then fifth one creeper, creeper ka example क्या है, यह बीटरगार, ठीक है, तो one tree, mango, two stop, rose, three herb, tomato, fourth climber, peanut, a P plant and fifth creeper, that's A, बीटरगार, then C, tick the correct option, okay, one, यहां देखें के question sir, one to three है, three questions है, one, question number one, the plants that give sad to human and animals sir, जो plant की sad human being को और animals को sad देता है, चाय देता है, उसको क्या बुला जाते है, that is A, shrub, B, trees, C, harvest and degree first, so B is the correct answer, trees, trees हमें क्या देता है, set, provide कारता है, को human or animals को, second, the part of a plant, that stores seeds, जीस पार पे, प्लांट का जीस पार पे, seed store हो के रहता है, कौन सा पार है, fruit, that is A, यह सब पता है, fruit पे ही बीच रहता है, seeds रहता है, so that is A, fruit, and third one, the plants, that look like bushes with many branches, are known as D, shrubs, so D is the correct answer, then D, answer the following questions in brief, so get ready for the questions of question number D, there are four questions, so let's start question number one, state the function of a leaf, एक leaf का function क्या होता है, answer, the function of a leaf, is to make food for the plant, पेड के लिए आप ट्री के लिए क्या करता है, प्लांट के लिए, food produce कारता है, यह खाना बनाता है, ठीक है, then second question, second one is, write the rule of the roots of a tree, tree का root का क्या rules रहता है, एक, answer, the rule of the roots of a tree are, there are two points, so that first one is root fixes the plant in a soil, in the soil, अब root क्या करता है, प्लांट को आप आप लिए फीक्स करके रखता है, second one, the roots of a tree are very deep in the ground, ground पे deep तक जाता है, और उसके लिए क्या करता है, इसका रेजन जो है, and balance भी कर पाता है, ट्री को पकड़ के रखता है, मिट्टी के साथ, third part, they can, they are for absorb water and minerals from deeper part of the soil, जो soil के deeper part पे water रहता है, minerals रहता है, प्लांट के लिए वो collect करता है, okay, इता है, then question number third, what type of stem do climber shape, climbers के किस टाइप का stem रहता है, यहाँ examples पे दिया गया है, देखो किस टेप का आप फोटो देखके भी जा सकता है, pea plant है, अब उसके बाद जो graphs है, या फिर money plant है, यह सब climber है, तो इनका stem केसे रहता है, answer, the climber shape very weak, thin stem रहता है, both weak रहता है, strong नहीं होता है, very weak होता है, and thin पतला भी रहता है stem, and they cannot stand and grow straight on their own, अपने आपो लोग खड़ा नहीं हो सकते, okay, about नहीं सकते, so उसके क्या सकता है, they need support to climb up, क्लाइम उसको क्लाइम करने के लिए कुछ support चाहिए, हम लोग कुछ support देते हैं, तो उसके सारे यह लोग grow करते है, okay, then question number four, state the difference between the stem of the shrub and the herb, यहाँ आपको लगे गाए से ई पे भी यह question है, यह shrub और herb के भीज में difference के बारे में, बाट उसमें total दिया है, इसमें अब यह करना क्या है, अबको बस stem में क्या different रहते है, so that answer one, the shrub have woody stem, अब एक्जम्पल पे दिए गया है, बगन बेला and then cotton, यह सब एक्जम्पल से, तो इन लोग क्या होते है, but they are not as strong and big as trees, tree के जैसे strong नहीं होते है, and shrub have many smaller stem branching up near the ground, ground के पास से क्या होते है, इनका बहुत सारा stem नहीं कलता है, ground से, okay, यह की stem नहीं होते है, जैसे tree का रहता है, इनका बहुत सारा stem नहीं होते है, then second type, harps, harps have thin stems and which are green in color and are not woody, तो harps का क्या होते है, इनका जो stem है green color का होते है, okay, and these are not woody, और woody भी नहीं है, ठीक है, तो इसका examples क्या है, यह फोटो पे पिया, आप रहे, इमेस पे देख सकते हो, diagram पे, पिया जो है, tomato, and then mint, and lady fingers, so these are, and all these plants have, and all these have क्या होते है, green stem रहते हैं, and these are also not woody, question number e, answer the following questions, इसमें भी four questions है, इसका discussion करेंगे, one by one, get ready, one, draw and level different parts of a plant, इसमें करना क्या है, आपको एक plant का diagram बना नहीं है, उसमें अभी इसका जो different parts होता है, उसको leveling करना है, okay, उसका नहीं होता है, so this is the tree, diagram of a plant, showing its different parts, and the first one is leaf, and then this is the fruit, and then it comes the branch, flower, boat, and then our next part is stem, and the last part is, and which is on to the ground, that is root, so you have to make this diagram like this, and show the different parts in such a way, okay, make it to yourself, and then the question number two, write any three features of tree, tree का three features के बारे मैं लिखना है, answer, yeah, I've given here five features, but you have to write any three here, ठीक है, आपको पांस यहां दिया गया है, आपको तीन लिखना है, जो भी आपको एजी लग रहे, answer, three features of trees are as given below, big plants, पहला दिखते हैं कि ट्री किसको बूला जाता है, so big plants are called trees, जब बड़ा plant होता है, उसको trees कायता है, ठीक है, तो one of the features is one, the woody and strong stem of a tree is called the trunk, जो tree का woody and strong stem रहता है, उसको क्या का जाता है, trunk का जाता है, second point, many branches of a tree coming out from the trunk, trunk, trunk से बहुत सर ब्रांच से निकलता है, and there are leaves, flowers and fruits in it, उसी ब्रांच जाता है, leaves रहता है, flowers रहता है, then fruits भी रहता है, then third point is, the roots of a tree, जब बड़ा जब water from deeper part of the soil, root का रहता है, ground level पे रहता है, ground के अंदर, मिटी के अंदर रहता है, soil के अंदर, also you have to add, and one first one is, tree sleep for several years, बहुत साल तक जब रहता है, sometimes even hundreds of years, सो साल तक भी जब रहता है, ठीक है, and second point is, another point, at you may add here, animalitis, at least give share to human and animals, स्वामे क्या देता है, चाय प्रादान करता है, provide करता है, share, provide करता है, human, so animals को, then question number third, write the differences, between straws and hops, that you know, know of, अब पहला deep पही क्या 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 था, straws और हर्प के stem के difference, ठीक है, अभी क्या है, total आपको, दोनों में भी स्वाइज में क्या difference है, उसको देखना है, अब इसके बारे में लिखना है, so answer is, पहला स्टार्ट करते हैं, बहुत सारा ब्रांच रहता है, इसका, जो की ग्राउन के पास से निकलता है, and they can grow more than 6 meter, 6 meter से भी जादा बढ़ सकते, and then shrub sleeps for a few years only, few years only, and rose, बगन्मिला, कटन, चैना, रोच, मेहन्दी, are some of the examples of shrub, and second type, herbs, and herbs have thin stems, which are green in color, and are not oody, color उसका green रहता है, and oody नहीं है, ये सब stem, and then examples, tomato, mint, and ladyfingers, so and then, write what you have to write, and herbs are generally small inside, ये छोटे साइच कहा होता है, they are grown in a particular season, किसी particular season पही इसका, growth होता है, ठीक है, growth होता है, seasonal है ये सब, and they live only for, one or two seasons, and produce their flowers, fruits, and seeds, in this particular time only, इसी time पही आपना, और सब कुछ करते है, flowers, fruits, and seeds आता है, and after one or two seasons, they die, एक दू season के बाद, उनका, इस सब का, herbs का, death हो जाता है, day करते है, ठीक है, they die, and examples, wheat, rice, sunflower, tomato, mint, and daily fingers, are some of the examples of herbs, and then, the question number, last question, ये fourth, and why do some plants, creep on the ground, which plants, जो है, ग्राउन पर क्यों क्रीप करते, जो जो जानन अज़ ग्रीपर, we see them as creepers, so for example, सही है, जो है, पंकेन है, and then, strawberry, ग्राउन ये, सब, जो है, क्रीपर है, so that हुआ, answer, some plants, creep on the ground, and spread their branches, on the ground, because, they have, thin and weak stems, ये लोगा क्या होता है, जो stem है, वो बहुत पतला रहता है, thin रहता है, and weak रहता है, so that, अगर thin है, or weak है, तो क्या होगा हो, जब बहुत क्रीपिंग करके ही पढ़ता है, so that these are not as the creepers, okay, thank you students, for watching the video, please like and subscribe, my YouTube channel, for new updates,